Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे यूएस का sanctions को लेके। एग्जैक्टली इंडियन 19 कंपनीज के ऊपर यूएस ने कुछ दिन पहले sanctions डाला था, उसी टॉपिक में क्या इंडियन कंपनी इन सारे sanctions से डर गया या फिर ये सारे sanctions के वजह से इंडियन कंपनी को कुछ फर्क नहीं पड़ता है इस टॉपिक में। तो जैसे हम लोग को पता है दुनिया में कुछ कंट्रीज है जो लोगों को अच्छा लगता है कि भाई उन लोगों को हर कोई सुपर पावर बुलाए। फॉर एग्जाम्पल यूएस या फिर चाइना को भी ले लीजिए। रशिया को इतना हम लोग इसमें इन्वॉल्व नहीं कर सकते, रशिया को सुपर पावर वर्ड जो है इतना कुछ ज़्यादा खास पसंद नहीं है अपने आप के लिए। और प्रेजेंटली अगर देखा जाए रशिया उस लेवल पे सुपर पावर है भी नहीं, जब था वो एक अलग ही टाइम था। तो नो डाउट ये सारे जो कंट्रीज का सुपर पावर है, एग्जैक्टली ये सुपर पावर है क्या? आप बोल सकते हैं कि भैया सुपर पावर मतलब इन लोगों का जो इकोनॉमी है, इकोनॉमी को देख लीजिए कि इस लेवल पे इकोनॉमी दूसरा कोई कंट्री के पास नहीं है, इसलिए ये लोग सुपर पावर है। हो सकता है कि आप कंप्लीटली करेक्ट है, मगर एक और चीज़ है इन लोगों के पास जो एग्जैक्टली सिर्फ यूएस अपने आप को जो सुपर पावर कहलाना पसंद करते हैं, इसके लिए हो सकता है, वो कारण है आपका sanctions. मतलब सुपर पावर के पास इतना पावर है, वो अपने पावर से कोई कंट्री के ऊपर, कोई इंडिविजुअल के ऊपर, कोई कंपनी के ऊपर, जब जिसके ऊपर चाहे वो अपने तरफ से sanctions डाल दे। और ऐसा ही होता आ रहा है बहुत सालों से। अगर हम लोग पास्ट में देखें तो यूएस ने अभी तक कम से कम 9000 से भी ज़्यादा sanctions जो है वो डिफरेंट कंपनीज के ऊपर, डिफरेंट कंट्रीज के ऊपर डाल के रखा है। ऑन the other side अगर देखा जाए इनमें से डेढ़ हज़ार sanctions तो यूएस ने रशिया के ऊपर डाल दिया। जब से ये यूक्रेन वॉर स्टार्ट हुआ यूएस को जो sanctions चाहिए, मतलब सुबह उठता है उन लोगों का टारगेट है भाई हम लोग का दिन के एंड तक इतना sanctions डालना है, और यूएस अपने तरफ से वो सारा sanctions जो है रशिया के ऊपर डाल देता है, ईरान के ऊपर डाल देता है, चाइना के ऊपर डाल देता है, और ये लोग खुश है। आज के डेट में अगर देखा जाए रशिया को कुछ फर्क नहीं पड़ता। रशिया ओपनली बोला है भाई sanctions डाला है डालने दो, हम लोग जैसे काम कर रहे हैं वैसे ही करेंगे। sanctions डाला है हम लोग यूएस के साथ काम नहीं करेंगे, यूरोप में काम नहीं करेंगे, बाकी दुनिया तो पड़ा है ना। यूएस जो है वो एक छोटा सा जगह है, अगर पूरा गोला को देखा जाए उस हिसाब से यूएस सिर्फ एक पार्ट है, यूएस के बाहर भी तो दुनिया है, उस दुनिया में ही हम लोग अपना जो काम है वो चला लेंगे। वो उसके रहने दो, उसको नहीं चाहिए। उसको सस्ता में सामान मिल रहा था चाइना से वो भी नहीं चाहिए, उसको सस्ता में क्रूड ऑयल मिल रहा था रशिया से वो भी नहीं चाहिए, ट्रेड नहीं करना है नहीं करेंगे भाई, हम लोग को थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होगा, ऐसा नहीं कि प्रॉब्लम नहीं होगा, फिर भी हम लोग चला लेंगे। आगे वो खुश हो गया कि भाई हम लोग का जो sanctions है वो काम कर गया, ये सुन के ही यूएस खुश है और इसमें हर कोई हैप्पी है। US Sanctions का अगर डेटा को हम लोग देखें तो हम लोग को एक चीज पता चलता है कि एवरेज में per day US more than several dozen sanctions जो है वो किसी ना किसी कंट्री के ऊपर, किसी ना किसी कंपनी के ऊपर और दुनिया में और भी बहुत सारे जो मतलब आइडेंटिटी है या फिर जो इंडिविजुअल्स है उन लोगों के ऊपर डाल देता है। और ये जो sanctions है ये हमेशा ऐसा नहीं कि हर रोज इस लेवल पे जाता है, कभी हो, होता है कि ये sanctions जो है ये कम हो जाता है। जब जैसे अगर कोई ऐसा सिचुएशन हो गया जैसे कि यूक्रेन वॉर स्टार्ट हुआ, उस टाइम जो sanctions है वो भर भर के डाला जाता है, तो ये तो चलता ही रहता है यूएस के द्वारा। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग देखें प्रेजेंटली जो हुआ है, प्रेजेंटली इंडियन 19 कंपनीज के ऊपर यूएस ने sanctions डाल दिया। अब ये कंपनी का कसूर क्या था, ये लोग इंडिया में रजिस्टर्ड है, इंडिया में अपना बिजनेस सेटअप किया है। ऑन द अदर साइड ये अपने तरफ से इंडिया से डिफरेंट जो मटेरियल है वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं। ऐसा कोई मटेरियल एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हैं जिससे आगे जाके दुनिया में किसी को खतरा हो। फॉर एग्जाम्पल अगर देखा जाए, ये इनमें से बहुत सारा कंपनीज है जो अपने तरफ से जो एयरक्राफ्ट के स्पेयर पार्ट्स होते हैं वो स्पेयर का पार्ट्स जो है वो मैन्युफैक्चरिंग करते थे। ऑन द अदर साइड यही एयरक्राफ्ट के जो स्पेयर पार्ट्स है वो लोग अपने तरफ से एक्सपोर्ट करते थे रशिया में। अब रशिया में लोग जब एक्सपोर्ट करते थे, रशिया में बहुत सारा डोमेस्टिक एयरक्राफ्ट है। इसके अलावा भी अगर देखा जाए इंटरनेशनल एयरक्राफ्ट है रशिया का खुद का, मतलब जो भी रशिया में जो फ्लाइट जितना भी कंपनीज है वो लोग अपने तरफ से ये सब सामान खरीदते थे। वो लोग अपना जो एयरक्राफ्ट का मेंटेनेंस में जो भी लगता था सब इंडिया से वो लोग इंपोर्ट करते थे। ज़्यादातर पार्ट्स इंडिया से इंपोर्ट होता था at that point of time, और इसके बाद वो लोग इंडिया को पे करते थे। और यही कारण के वजह से यूएस का कहना है कि भाई ये जो स्पेयर पार्ट्स आप लोग भेज रहे हो, ये स्पेयर पार्ट्स आगे जाके रशिया अपना मिलिट्री यूज में भी यूज कर सकता है, मतलब मिलिट्री जो एयरक्राफ्ट होते हैं, और वही एयरक्राफ्ट वो लोग आगे जाके यूक्रेन के अगेंस्ट में या फिर यूएस के अगेंस्ट में यूज कर सकते हैं, जिसलिए आप लोगों के ऊपर हम लोग sanctions डाल देते हैं। अब यूएस ने क्या किया, यूएस ने सिर्फ इंडिया ही नहीं, यूएस ने दुनिया भर के बहुत सारे कंपनीज के ऊपर पकड़ पकड़ के sanctions डाल दिया, जिसमें इंडिया में 19 कंपनीज के ऊपर sanctions आया है। एक टाइम हुआ करता था जब sanctions अगर किसी के ऊपर डाल दिया जाता था, at that point of time company के जो ओनर थे वो लोग डर जाते थे, भाई US sanctions डाल दिया अब क्या होगा, मेरा बिजनेस पूरा ठप हो गया, मैं तो एकदम रोड पे आ जाऊंगा। मगर अभी जो है अभी ये सिचुएशन नहीं रहा। ये सारे जो कंपनीज है ये इंडिया में रजिस्टर्ड है, मतलब एमसीए मतलब मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंदर ये लोग रजिस्टर्ड है। ऑन द अदर साइड जो एमसीए का जो भी रूल्स है या फिर जो भी नॉर्म्स है उसको ये फॉलो करते हैं और इस हिसाब से ये अपना कंपनी रन कर रहे हैं। On the other side Russia के साथ जब ये लोग ट्रेड करते हैं at that point of time Russia के साथ लोग का जो ट्रेड होता है वो होता है इधर आईएनआर मतलब इंडियन नेशनल रुपी या फिर रशिया का जो करेंसी है रूबल, उसमें लोग अपने तरफ से ट्रेड करते हैं। रशिया भी खुश है, एग्जैक्ट रशिया को जो सामान चाहिए वो इंडिया से मिल जा रहा है। ऑन द अदर साइड दोनों में अच्छा ट्रेड चल रहा है, जो भी ट्रेड है वो धीरे धीरे दोनों कंट्री में और भी इंक्रीज हो रहा है। इस बीच में आके यूएस ने अपने तरफ से भांजी मार दिया, बोला कि भाई ये सब जो है ये गलत है, आपके कंपनी के ऊपर sanctions है। अब आप पूछेंगे भैया sanctions मतलब क्या, मतलब आगे जाके क्या करेगा। अब sanctions अगर किसी के ऊपर डाला जाता है कोई भी कंपनी के ऊपर तो कुछ मेजर इशू क्रिएट हो सकता है। एक एक करके मैं आपको बताता हूँ। पहला जो है वो है फिनेंशियल रेस्ट्रिक्शन। अब फिनेंशियल रेस्ट्रिक्शन मतलब वो जो कंपनी है वो यूएस डॉलर में ट्रेड नहीं कर पाएगा। तो देखा जाए ये जो 19 कंपनी है इन लोगों को फिनेंशियल ट्रांजैक्शन करने के लिए यूएस डॉलर का क्या ज़रूरत है, क्योंकि ये लोग जो है ये लोग रशिया से ट्रेड कर रहे हैं। हम लोगों को जैसे पता है रशिया के पास से इंडिया जब क्रूड ऑयल खरीदा था at that point of time Indian government ने अपने तरफ से आईएनआर मतलब इंडियन नेशनल रुपी में रशिया को पे किया था।
और वही पैसा रशिया के पास है, क्योंकि रशिया आईएनआर को दूसरा कोई कंट्री को नहीं दे सकता। तो रशिया अभी जब इंडिया से कुछ भी इंपोर्ट करता है at that point of time Indian government को बोलता है कि भैया आप लोग का जो पैसा है ये पैसा ही आप ले लीजिए, मतलब इंडियन नेशनल रुपी ले लीजिए और हम लोग को सामान दे दीजिए। तो क्लीन एंड क्लियर डील होता है, इसमें कुछ दूसरा करेंसी का आने का कोई ज़रूरत भी नहीं, रशिया अपने तरफ से आईएनआर में पे कर देता है। तो फिनेंशियल रेस्ट्रिक्शन जो लगाया गया है इन कंपनीज के ऊपर, एग्जैक्टली वो वैलिड ही नहीं होगा, क्योंकि कंपनी जो है वो यूएसडी में डील ही नहीं कर रहा है, फिनेंशियल रेस्ट्रिक्शन में इन लोगों का कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है एसेट फ्रीज। एसेट फ्रीज मतलब अगर कोई एसेट यूएस के पास है, वो एसेट वो कंपनी के नाम में है तो वो फ्रीज करेगा। फॉर एग्जांपल अगर सोचे कि ये सारे कंपनीज में कोई भी एक कंपनी का अकाउंट जो है वो यूएसडी में ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, मतलब यूएस में है और यूएसडी में रजिस्टर्ड, यूएस का कोई बैंक के अंदर है, at that point of time वो बोल ही सकता है कि भाई आप लोगों का जो काम है ये हम लोग को पसंद नहीं आ रहा है, आप लोग जो कर रहे हैं रशिया के साथ ये गलत कर रहे हैं, आपका जो भी पैसा है बैंक में इसको हम लोग फ्रीज कर दे रहे हैं। जैसे बैंक ऑफ इंग्लैंड, मतलब यूके का जो बैंक है बैंक ऑफ इंग्लैंड, रशिया का बहुत सारा गोल्ड या फिर यूरोपियन कंट्रीज में डिफरेंट बैंक जो है रशिया का पूरा गोल्ड को फ्रीज कर दिया, वही पैसा से आगे जाके वो लोग यूक्रेन को फंडिंग कर रहे हैं। तो अगर ये सारे कंपनीज में उन लोग का अकाउंट अगर यूएस में रजिस्टर्ड होता है या फिर उन लोग का कोई ब्रांच होता है वहाँ उन लोग का अकाउंट रजिस्टर्ड होता है, at that point of time US bank के अंदर वो लोग ट्रेड करते थे यूएसडी में, तो हो सकता है कि वो लोग जो अकाउंट है वो फ्रीज कर देगा। मगर कंपनी कहाँ रजिस्टर्ड है? कंपनी है इंडिया में रजिस्टर्ड। इंडियन जो भी एमसीए के लॉज है, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का जो लॉज है वो सब फॉलो करे, और बैंक अकाउंट ऑब्वियसली इंडिया में होगा तो उसको वो फ्रीज नहीं कर पाएगा क्योंकि ये इंडियन गवर्नमेंट के हाथ में है। और यूएस बोल सकता है कि भाई आपका जो एसेट्स है वो लोग हम लोग फ्रीज करेंगे, मगर एसेट्स तो आपके पास है ही नहीं, तो आप क्या फ्रीज करोगे। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट है ट्रेड बैरियर। ट्रेड बैरियर मतलब ट्रेड बैरियर मतलब वो लोग यूएस कहेगा कि भाई आप लोग यूएस में कोई ट्रेड नहीं कर सकते हो, मतलब यूएस में कोई एक्सपोर्ट नहीं कर सकते हो। अब ये सारे जो कंपनीज है ये लोग जो स्पेयर पार्ट्स मैन्युफैक्चरिंग करते हैं ये इंडिया के तरफ से रशिया को भेजते हैं या फिर दूसरे कंट्री को भेजते हैं, ये लोग यूएस को भेजते ही नहीं। अगर देखा जाए इन सारे कंपनीज में शायद एक कंपनी है जो यूएस के साथ ट्रेड करते हैं, बाकी जो सारे जो कंपनीज है ये लोग यूएस को कोई सामान भेजते ही नहीं। तो यूएस बोलेगा आपका जो ट्रेड है हम लोग बंद कर देंगे, यूएस में आप ट्रेड नहीं कर पाओगे। कोई बात नहीं भाई, दुनिया इतना बड़ा है, दुनिया तो सिर्फ यूएस नहीं है ना, दुनिया इतना बड़ा है, इतना सारा कंट्रीज है, इतना सारा कंट्रीज का इतना सारा डिमांड है, इतना बड़ा मार्केट है, वहाँ हम लोग ट्रेड कर लेंगे। हो सकता है कि किसी को दो दिन ज़्यादा लगेगा कोई एक नया क्लाइंट ढूंढने के लिए, उसके बाद वो ट्रेड करेगा। ऐसा तो नहीं कि भाई दुनिया रुक जा रहा है, दुनिया तो चलता ही रह रहा है। यूएस रुक गया है, यूएस बोलेगा भाई आपके साथ ट्रेड नहीं करेंगे। हो सकता है कि यूएस को वो सामान जो इंडिया ऑफर करता था at that point of time US को और भी ज़्यादा पे करके कोई और कंट्री से इंपोर्ट करना पड़ा, तो वो कम्प्लीटली यूएस का हेडेक है, वो अपना जो ट्रेड बैरियर का सैंक्शन है उसमें खुश हो जाएगा। और इंडियन गवर्नमेंट का अंदर जो कंपनी रजिस्टर्ड है इन लोगों को कुछ फर्क नहीं पड़ता है आप अगर ट्रेड बैरियर डाल देते हो तो।
तो अब आते हैं फोर्थ पॉइंट पे। ये जो पॉइंट है ना, ये बहुत ही मस्त है। क्यों? क्योंकि ये पॉइंट है एग्जैक्टली रेपुटेशन डैमेज। अगर देखा जाए एक टाइम में था कि यूएस किसी को धमका रहा है या फिर यूएस किसी के ऊपर sanctions डाल रहा है, at that point of time हर कोई सोचेगा भाई उससे दूर रहते हैं, क्यों? क्यों उस, उसके ऊपर तो यूएस का नज़र है, यूएस के वो रडार में आ गया है, उसका जो रेपुटेशन एकदम खराब हो गया है, उससे दूर रहो वरना कल जाके आपके बिजनेस पे भी यूएस हाथ डाल सकता है, इसलिए उससे दूर रहो। मगर प्रेजेंटली जिस लेवल पे यूएस हर रोज इतना sanctions डाल रहा है, ये काफ़ी कॉमन हो गया। उल्टा ये जो है ये रेपुटेशन डैमेज नहीं करता है, ये ग्लोबली आपका कंपनी का एग्जैक्टली एडवर्टाइज करता है। क्यों? क्योंकि अगर कोई भी सोचेगा कि भाई आपका कौन सा कंपनी है, आप बोलेगा कि मेरा जो कंपनी है वो एक्स वाई जेड है। अरे एक्स वाई जेड के ऊपर तो उस टाइम में US sanctions डाला था, हाँ डाला था तो क्या है, हम लोग फिर से काम तो हम लोग कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। अच्छा आपका वही कंपनी है, इतना sanctions के बाद भी आप लोग इतना अच्छा है, तब तो हम लोग भी आपके साथ काम करेंगे। उल्टा जो है आपका कंपनी का नाम अगर ग्लोबली किसी को पता नहीं, सोचिए आपका कोई कंपनी है इंडिया में जो एयरक्राफ्ट के जो पुर्जे होते हैं, जो स्पेयर पार्ट्स होते हैं, वो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। ऑन द अदर साइड आपका कंपनी का नाम ग्लोबली सबको पता नहीं, जितना भी एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस का कंपनीज है ऑल ओवर वर्ल्ड में, अगर आपके ऊपर ये sanctions डाल देता है, वो लोग कहीं ना कहीं news में पड़ेगा, भाई इंडिया में ये सारा कंपनीज के ऊपर sanctions डाला गया जिसमें ये कंपनी भी, तो ये कंपनी क्या करता है भाई स्पेयर पार्ट्स मैन्युफैक्चरिंग, अरे उस लोगों को अभी फोन लगाओ और हम लोग का भी ऑर्डर प्लेस करो, हम लोग को तो यही स्पेयर पार्ट्स चाहिए, इंडिया में अगर अच्छा प्राइस मिल जाता है, अच्छा डील मिल जाता है तो फाइनल कर दो। उल्टा आपका रेपुटेशन खराब होने की जगह उल्टा आपका ऐड हो गया, जिससे आपका नाम जो है दुनिया में सबको पता चल जाएगा। तो एग्जैक्टली रेपुटेशन डैमेज जो था ये पुराना फॉर्मूला था, अभी तो आप फ्री में ऐड कर रहे हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है लीगल रिस्क। अब लीगल रिस्क जो है ये जो इंडिया में वैलिड नहीं है, क्योंकि हम लोग का जो कंपनी है, मतलब इंडिया में जो सारा कंपनी है, जैसे मैंने आपको कहा अगर आपके पास एलएलपी है या फिर लिमिटेड कंपनी है या फिर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, जो भी आपके पास कंपनी है, ये कंपनी सारा कुछ आपका एमसीए के अंदर आता है, ministry of corporate affairs. At that point of time अगर आप इंडिया में जो लॉज है वो फॉलो कर रहे हैं तो आपका कंपनी कंप्लीटली सेफ है। On the other side US अगर बाहर से आके बोलते हैं कि भाई आपका कंपनी ने ये गलत किया वो गलत किया, तो आपके अगेंस्ट में अगर कोई केस करता है तो नो डाउट वो मतलब लीगली उसको हैंडल करने के लिए एक बहुत बड़ा टाइम लगेगा, या फिर यूएस एलिजिबल होगा भी या नहीं, ये भी एक क्वेश्चन है कि आपके ऊपर अगर यूएस गवर्नमेंट बाहर से आके इंडियन कंपनी जो इंडिया के लॉज फॉलो करके रन कर रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं, चाहे वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो या फिर इंडिया में ही वो अपना सामान बेच रहे हैं, at that point of time US बाहर से आके उनको बोलते हैं, at that point of time Indian government कितना यूएस को एंटरटेन करेगा या फिर कितना यूएस का सुनेगा, ये भी एक क्वेश्चन है। क्योंकि ये पहले जैसा इंडिया नहीं रहा, इंडिया काफ़ी बदल गया है। इंडिया कुछ करने से पहले भाई पूछेगा क्या हम लोग का कंपनी जो है, हम लोग का कंट्री का जो लॉ है वो सब कुछ फॉलो कर रहे हैं, वो इनकम टैक्स भर रहे हैं हर साल, वो अपना जो मतलब जो भी उन लोगों का जितना सब कुछ डेटा है सब कुछ हम लोग के पास क्लियर है। इसके बाद आप जो बोल रहे हो ऐसा कर रहे हैं, हम लोग क्यों मान ले। लीगल प्रॉब्लम जो है वो इतना जल्दी कोई इंडियन कंपनी के ऊपर या फिर लीगल केस आगे जाके यूएस कर नहीं सकता, क्योंकि उसको करने से यूएस के पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स, वैलिड प्रूफ या फिर बहुत सारा डॉक्यूमेंट्स चाहिए, जो डॉक्यूमेंट्स इतना ईजी अवेलेबल नहीं है। ऑन द अदर साइड दोनों कंट्री अलग है, दोनों कंट्री का जो रूल्स नॉर्म्स है सब कुछ अलग है। और मेनली अगर देखा जाए ये जो 19 कंपनीज थे, जैसे मैंने कहा कि इनमें से ज़्यादातर कंपनीज जो है ये इंडिया यूएस में एक्सपोर्ट भी नहीं करते, तो इसलिए उन लोगों का जो रूल है इसमें वैलिड नहीं होगा। अब आते हैं लास्ट पॉइंट पे, मार्केट इम्पैक्ट। एक टाइम था जब US Sanctions के वजह से हर कोई डरता था, हर कोई सोचता था कि भाई US Sanctions हो गया, हम लोग इससे दूर है, जैसे मैंने आपको कहा। अभी जो है, अभी अगर रशिया सुनेगा कोई कंपनी के ऊपर ऐसा सैंक्शन डालेगा, रशिया बोला अरे कौन डाला है, हाँ यूएस डाला है, अरे भाई हम लोग के ऊपर तो डेढ़ हज़ार सैंक्शन डाल के रखा है, हम लोग तो इसी से ट्रेड करेंगे। उल्टा रशिया जो है अपना ऑर्डर जो है वो डबल कर देगा, बोलेगा भाई यूएस के अगेंस्ट में हम लोग को खड़ा करना है, यूएस का जो भी पॉलिसी है उसके अगेंस्ट में हम लोग जाते हैं, आपका आप लोगों को हम लोग इतना ऑर्डर देते, अभी उसको दुगना या फिर तिगना करो और हम लोग को सप्लाई करो, आगे जाके काम जैसे है वो चलता रहेगा। अगर देखा जाए इन लोगों का जो मार्केट है इसके ऊपर इन लोग ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं कर पाएगा। कर पाता कब? जब ये कंपनी अपने तरफ से यूएस में एक्सपोर्ट करता। At that point of time हो सकता है कि वो लोग अपने तरफ से बोल देता भाई हम लोग ये यूएस में ट्रेड करने नहीं देंगे, ये कम्प्लीटली बंद कर देते हैं क्योंकि इसका ये ऑन द अदर साइड बहुत सारा लीगल प्रॉब्लम भी उस टाइम में अराइज कर सकता था। मगर रशिया जैसा कंट्री के अगर कोई सप्लाई कर रहे हैं Indian companies, at that point of time उसका मार्केट कभी खराब ही नहीं होगा। कितना sanctions, उल्टा sanctions डालेगा, जैसे पुतिन को पता चलेगा हाँ भाई पुतिन के पास अगर ये news तो ऑब्वियसली क्या होगा कि यूएस ने अपने तरफ से फिर से उन्नीस sanctions, उन्नीस कंपनी के इंडिया के sanctions डाले, पुतिन बोलेगा कि भाई आप एक काम करो, आप उन लोगों के साथ अपना जो ट्रेड है वो भी बढ़ा दो और भी ज़्यादा हम लोग ट्रेड करेंगे। तो नो डाउट अभी ये सबसे हम लोग को ये तो पता चल गया कि भाई sanctions का जो वैल्यू था एक टाइम में या फिर sanctions का जो डर था वो अभी रहा नहीं, जिसके वजह से ये सारे कंपनीज के जो ओनर है ये लोग कम्प्लीटली क्लीन एंड क्लियर बोल दिया कि भाई हाँ sanctions डाला है डाल ले तो हम लोग को कुछ आता जाता नहीं, हम लोग जैसे काम कर रहे थे वैसे ही काम करेंगे। उल्टा मुझे लगता है कि इन लोगों का जो सेल्स है अगर हम लोग बाद में आज एक साल बाद कंपेयर करें, sanctions डालने के बाद इन लोग का जिस लेवल पे ऐड हो रहा है या फिर सबको जैसे इन लोग कंपनी के बारे में पता चल रहा है, इन लोगों का सेल्स ग्रो भी कर सकता है या फिर प्रॉफिट भी ग्रो कर सकता है। वो तो हम लोग मतलब बाद में जाके अगर देखेंगे एक साल बाद तो हम लोग को पता चल जाएगा। On the other side presently India के सारे कंपनीज के ओनर अपने तरफ से क्लीन एंड क्लियर यूएस को बोल दिया है कि भाई आप लोग सैंक्शन डाल लो, कुछ भी कर लो, हम लोग को कुछ फर्क नहीं पड़ता, हम लोग को जैसे बिजनेस करना था, हम लोग को जैसे ग्रो करना था, इंडिया ग्रो कर रहा है, साथ ही साथ हम लोग भी वैसे ही ग्रो करते रहेंगे। अब बस देखते रहो और जलते रहो। ऑन द अदर साइड आपको अगर sanctions डालना है तो हम लोग भी रेडी है, कुछ भी sanctions डाल लो। आप तो ऐसे ही पर डे आप लोग का टारगेट रहता है sanctions के लिए, तो वो sanctions जो है अगर आपको चाहिए फिर से डाल लो। हम लोग जैसे काम कर रहे हैं हम लोग वैसे ही काम करते रहेंगे। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपके लाइफ में भी कोई ऐसा है जो आपके लाइफ में sanctions डालते हैं कि ये खाओ वो मत खाओ, ये करो वो मत करो, ये पढ़ो, या फिर इस टाइम में आपको घर आना पड़ेगा, तो कमेंट कीजिए। ऑन द अदर साइड अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो और देखना है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरे YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L में जाके सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में आपके पास बहुत सारा वीडियोस वहाँ आप देखने को मिलेगा। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आपके लाइफ के ऊपर जो sanctions डालता है उसके साथ वो वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि उसका तो हक है आपके ऊपर। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए उनको ये पता चल जाएगा कि आपको कौन सा वीडियो या फिर आपको क्या देखना अच्छा लगता है। फिर आगे जाके वो हो सकता है कि वो लोग अपना माइंड चेंज कर ले, आपको रोके ना कोई कुछ देखने के लिए, या फिर वो अपना जो sanctions का लेवल है वो कुछ घटा दे। ऑन द अदर साइड मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा, जब भी आप चैनल पे जा रहे हैं, कोई वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल बटन को दबा दीजिएगा, क्योंकि वीडियोस डिफरेंट टाइम में आएगा, जब आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।